इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री बी L Verma जी मौजूद हैं। सर, जिस तरह से आजमगढ़ और रामपुर के नतीजे सामने आए, समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता था, लेकिन दोनों सीटों पर भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई है।
ये उपचुनाव की जीत दोनों सीट जिसको रामपुरा आजमगढ़ कह रहे हैं, ये ठीक है, समाजवादी पार्टी कभी अपना किला मानती थी, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी के और योगी जी के नेतृत्व में यहाँ पर आ, कोई किसी का किला अब रह नहीं गया है। अब भाजपा का ही पूरा प्रदेश किला है और इस चुनाव ने साबित कर दिया है कि बूथ पर जिस तरह से भाजपा के कार्यकर्ता तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं, निष्ठा से काम करते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं, तो आने वाला समय जब भी चुनाव 2024 का होगा तो हम माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में 80 में से 80 सीटें फिर से जीतेंगे। और ये उपचुनाव, इसके लिए मैं भाजपा के कार्यकर्ताओं के लिए और नेतृत्व के लिए बधाई देना चाहता हूँ।
लेकिन आजम खान आरोप लगा रहे हैं कि निष्पक्ष चुनाव नहीं हुआ है, इसी वजह से इन दोनों सीटों पर बीजेपी की जीत हुई है।
आजम खान तो जब जब हारते हैं चुनाव तो ऐसे आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन इन आरोपों से कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। माननीय प्रधानमंत्री के नेतृत्व में सबका साथ सबका विकास की तर्ज पर जिस तरह से हमने रामपुर ही नहीं पूरे प्रदेश में और पूरे देश में जनहित में काम किए हैं, जनता के लिए, गरीबों के लिए बिना किसी भेदभाव के प्रदेश की और केंद्र की जन कल्याणकारी योजनाओं को हमने नीचे पहुंचाने का काम किया है, उसी से जनता ने भाजपा के पक्ष में वोट किया है। इसे आजम खां या दूसरे कोई भी विरोध करते हैं तो करते रहे, लेकिन भाजपा का कार्यकर्ता है वो बूथों पर कमल खिलाता रहेगा और इसी तरह से भाजपा की प्रचंड जीत होती रहेगी।
आजमगढ़ और रामपुर के नतीजे आने के बाद ओम प्रकाश राजभर का बयान सामने आ रहा है, जिसमें वो कह रहे हैं कि अखिलेश और मायावती को साथ आ जाना चाहिए, लेकिन अखिलेश चाहते हैं मायावती ना जीते, मायावती चाहती है अखिलेश ना जीते। आपको लगता है कि दरार पड़ने अब गठबंधन गठबंधन में शुरू हो चुका है?
देखिए, भाजपा के कार्यकर्ताओं के सामने, भाजपा के नेतृत्व के सामने ये लोग कितने ही किसी प्रकार के गठबंधन कर लें। 2017 में गठबंधन किया था अखिलेश यादव और राहुल गांधी ने, तब बोले थे कि दो लड़कों की जोड़ी कमाल करेगी और पता चला कि 325 सीटों के साथ प्रचंड बहुमत की सरकार भाजपा ने बना ली। चुनाव हार गए, जोड़ी टूट गई। 2019 का चुनाव आया, फिर सपा बसपा का गठबंधन हो गया। सपा बसपा के गठबंधन से पहले अखिलेश यादव ने कहा था कि बुआ जी गठबंधन कर लेंगे तो 80 की 80 जीतेंगे। 80 में से अखिलेश जीते 5। फिर 2022 का चुनाव आया, उससे पहले सपा बसपा गठबंधन टूटा। फिर जयंत चौधरी जो युवाओं की बात कर रही है उनके साथ में गठबंधन किया। हमने कहा था कि चुनाव ये फिर हारेंगे, चुनाव हारेंगे फिर गठबंधन टूटेगा। तो इसलिए राजभर जो बोल रहे हैं ये सब गठबंधन चलने वाली स्थिति नहीं है। ये गठबंधन टूटते रहेंगे, बनते रहेंगे, लेकिन भाजपा के कार्यकर्ता कमल खिलाते रहेंगे। माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में केवल UTTAR Pradesh में ही नहीं पूरे देश में कमल खिल रहा है और कमल खिलेगा।
अग्निपथ योजना को लेकर तमाम जगहों से तस्वीरें निकलकर सामने आई विरोध प्रदर्शन की। आज जयंत चौधरी युवाओं से संवाद कर रहे हैं, विरोध प्रदर्शन में अब सड़कों पर उतर आए हैं, इसे किस तरह से आप देख रहे हैं?
अग्निपथ योजना युवाओं के लिए मैं कह सकता हूं कि वरदान साबित होने वाली है और युवा अग्निपथ योजना के लिए पूरी तरह से तैयार है। जैसे ही भर्ती हमारी निकलने वाली है, कोई किसी की बात मानने वाला नहीं है। युवा अपना भविष्य जानते हैं और चार साल में उनको अपना वेतन के साथ साथ उनके लिए प्रशिक्षण भी मिलने वाला है और चार साल में एक लमसम अमाउंट दस ग्यारह लाख का उनको ऐसा मिलेगा और उसके बाद में नौकरी के उनके लिए अवसर भी रहने वाले हैं। तो युवाओं का भविष्य वो जानते हैं। युवा जयंत चौधरी हो या विरोधी पक्ष के लोग कुछ भी कहते रहे, युवा मानने वाला नहीं है। जैसी भर्तियां निकलेंगी बम्पर तरीके से लोग इसे आवेदन करेंगे और इसमें सम्मिलित होंगे।
आखिरी सवाल अध्यक्ष पद को लेकर है, तो तमाम जगहों पे लोग जानना चाहते हैं अब कि भारतीय जनता पार्टी UTTAR PRADESH में किसे अध्यक्ष बना रही है, जिसे लेकर कल जो है मंथन भी मुख्यमंत्री के साथ केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की बहुत देर तक हुई है। आपको क्या लगता है कि कब तक UTTAR PRADESH को बीजेपी का अध्यक्ष मिल जाएगा?
अब मेरी जानकारी नहीं है, अभी तो नेतृत्व ही बता सकता है, लेकिन मैं इतना कह सकता हूं प्रदेश अध्यक्ष का जो फैसला होगा, नेतृत्व करेगा तो कोई ना कोई कार्यकर्ता ही अध्यक्ष बनेगा, इतना मुझे पता है।
बहुत शुक्रिया आपसे बातचीत करने के लिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं स्वाति पाठक, भारत समाचार, दिल्ली।